दोस्तो पहले तो आप वो वीडियो देखिए जो सम्वित पात्तरा ने अपने टूटर हैंडल पर सेयर किया तो कोई कहला था मिट्टी के तेल भी इस्तिमान हो लिए हैं? मट्टी के तेल तो बहुत दिन आते हैं अब आई नहीं से बंद ए गई वो भी बंद है दोस्तो इस वीडियो में सम्वित पात्तरा आपको क्या समझाना चाहते हैं अपने टूटर हैंडल के माध्यम से वीडियो के सेयर करके वो लोगों को क्या बताना चाहते हैं आप समझी गए होंगे दरसल प्यंका गांधी जब महिला से पूछती है कि ये काम चूड़ी जोड़ने का काम तो मिट्टी का तेल से भी हो जाता होगा तो महिला का जवाब आता है कि मट्टी का तेल तो अब आता ही नहीं है अब सिर्फ गैस से ही ये सारा काम होता है इस वीडियो को share करके संबीत पात्रा लोगों को यही बताना चाहते हैं सायद कि यह महिला जो है यह एकदम संपन है और यह मिट्टी का तेल नहीं गैस का इस्तेमाल कर रही है और मिट्टी का तेल गायब कर दे जाने से मिट्टी का तेल मार्केट में नहीं आने से इसको कोई दिक्कत नहीं है संबित पात्रा ने इस वीडियो का सिर्फ वो ही छोड़ा सा क्लिप सेयर किया आपके साथ जिसमें ये महिला ये कह रही है कि मिट्टी कतेल अब नहीं आ रहा है इसलिए हम लोग सारा काम गैस से ही कर रहे हैं लेकिन गैस से करने की मजबूरी जो महिला आगे बताती है वो संबित पात्रा नहीं सेयर करते हैं आप सब के साथ तो पहले आप वो वीडियो देखिए जो प्रियंका गांधी ने अपने ट्विटर हैंडल पर सेयर किया है आपको ये देखना चाहिए छोटी सी क्लिप अब करें अब करें आपको तो तो थेमेड़े के लिए तो कोई कह रहा है तो मिट्टी के पेल हूरी है दोस्तों मैं समझता हूं कि ये वीडियो के देखने के बार आपको कम से कम ये तो конфirme ही हो गया होगा कि इस इस वीडियो की सच्चाई क्या है इस वीडियो में महिला अपनी क्या मजबूरी और गैस की महगाई को लेकर क्या मजबूरी बताना चाहती है वो तो आप समझी गए होंगे और इसी के उलट जंबित पात्रा क्या कहना चाहते हैं इस वीडियो के माध्यम से वो भी आप समझ गए होंगे चूरी जोडने वाली ये महिला बताती है कि एक बंडल चूरी जोडने के लिए हमें 3 रुपए मिलते हैं और दिन भर में 10-15 से 20 बंडल हमी जोड पाते हैं यानि कि कुल बिजनेस उसका 30 से 35 से 40 रुपए का होता है अगर ये महिला 30 से 35 रुपए महंगे मिट्टी के तेल से काम करती तो इसके पास कितना रुपया साम को बचता आप समझ सकते हैं और अगर ये महिला इसी काम को जो 30 से 35 रुपए में दिन भर में कमाती है वो अगर इतने महंगे गैस सिलंडर का इस्तेमाल करती है तो उसके पास क्या बचेगा आप खुद घटा लेजिए मार्केट में मिट्टी का तेल आता ही नहीं है इसलिए हमें गैस का ही इस्तेमाल करना पड़ता है जबकि इतना महंगा हो गया है अब आप सोचिए कि संबित पात्रा वीडियो को कैसे आउट आफ कॉंटेक्स्ट आप लोगों के सामने परोस रहे थे जो वीडियो का जो कॉंटेक्स्ट है जो उसका सारांस है संबित पात्रा उसको ही बदल दे रहे थे महिला अपनी मजबूरी बताना चाहती है लेकिन एक जगा का एक क्लिप सेर करते हुए संबित पात्रा महिला को संपन्न बताते हुए प्रियंका गांधी और कॉंग्रेस पार्टी का मजाग बनाना चाहते हैं लेकिन दोस्तों आप ये बेहतर तरीके से समझ गहे होंगे कि दरसल सम्भित पात्रा कॉंग्रेस पार्टी का मजाग बना रहे हैं या फिर जनता का मजाग बना रहे हैं जो अपनी मजबूरी लोगों को बताना चाहती है लेकिन संबित पात्रा उसकी छोटी जेकलिप का इस्तिमाल करके उसका वीडियो को मैनिपुलेट करके लोगों को कुछ और समझाना चाहते हैं संबित पात्रा की इस चालाकी पर अपनी प्रदक्रिया में कांग्रेस प्रवक्ता डाक्टर रागनी नायक संबित पात्रा की एक तस्बीर जिसमें संबित पात्रा एक महिला के साथ बैठे हुए होते हैं जो वो खाना बना रही होती है चूले पर इस तस्बीर पर डाक्टर पोस्ट किया है बहुत उचलो नहीं एक लाइक सची पत्तर कारता के लिए और ज़्यादा प्रोचसाहित करता है इसलिए वीडियो को लाइक चरूर करें